कि अच्छा कि अच्छो डॉक टाइब एश्टी में लिखा है यह अम एक्जाम से में पढ़ते हैं जी कंपल सरी कि अगर यह आप ना भी लिखो तब भी आपका पेज डिस्प्ले होगा ठीक है कि यह इसलिए लिखा है कि आपका पूरा जो पैट्रन है सोरी आपका टैप्लेट जिसको कह सकते हो एश्टी में लगा वह इस तरह से कि और दूसरी बात दुबारा मैं रिपीट कर रहा हूं एश्टी एमेल जो है ना वह आपका क्या है के सेंस्टिप ठीक है यह हो गया बोडी लेकिन बोडी से पहले क्या मैंने मिस्स कर दिये और उससे पहले है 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 कि योग है नमारा हो कोशिश करें हर टेग को कि सेपरेट लाइन ठीक है यहां इसको कर रहा हूं मैं क्लोज टाइटल को कीबोर्ड पर आदत है अब यह तोड़ा सा ठीक है यहां मैं एडिंग को कर रहा हूं है क्लोज थिक है एडिंग में मैंने क्या डाला जी यह नजर आ रहा है अपर आहलिये में जो नौपय मुझे टाइटल कॉलोव करना है ओधिक है अगर इसको मैं अब जो बात कर रहा हुआ मैं आप से के सेंस्टिभ वह भी मैं समझा रहा हूं प्रेक्टिकली करके आपको यहाँ पर मैं मैं इसको बोडी भी कर देता हूं कि यह किसी का पेट्रेन होता है काम करने का आप अपने तरीके कर सकते हो यह हमने अब बोडी में हमने दो चीज़े डालनी है एक तो पहले एक है डालनी है है एक वण ठीक है और यहां पर मैं कर देता हूं इसको तो इसको कर देता हूं और हैडिंग वन में अपना कर देता हूं पुलोज कि इसी तरह पिर एक तरह डाल देता हूं मैं पर अगराफ के लिए पीक अटेग है कर देंग की स्पेलिंग सही है कि यह हो गया और बोडी के अंदर यह चीज़ें लिखा था बोडी क्लोज किया फिर हमें टाइटल तो उपर ही क्लोज कर दिये था इसके बाद ऊपर क्या है यह देखो बोडी क्लोज हुआ बोडी से पहले आपका सोरी क्या था है एडिंग वह एडिंग भी क्लोज होगी और एस्टी एमेल क्लोज करना है ठीक है जी अब यहां मैंने मिक्स कि आपे केपिटल यूज किया टैग में कुछ जगा पे स्मॉल किया है यह करने का मकसद यह था सिर्फ आपको यह बताना जो मैंने कहा था के सैंस्टीब है तो इसको भी करके हम देखेए कि मैं लिड़के लिख किया एक टैगिंग वह जो हैं हमारा काम कर रहा है यह नहीं यह जो बात कह रहें यह सही है गलत है इसको मैं html1 के नाम से सेव करता हूँ डौट html आपको लाजमी लिखना है डौट html आपका क्या है फाइल का extension है ठीक है इसको मैं डेक्सटोपी सेव कर रहा हूँ और यहां पर इसको को All files कर दिया करो आपके वो आपने इसको टेक्स्ट किया होगा है यहां पर वो टेक्स ले ले बहिता है बनी हो प्रेश कर देता हूं और यह हमारा प्रेश कहां चला गया जी इस तबनी हों कहीं और समय होगे है कि डेक्स्टॉप पे है कि एक काम का तो मैं यहीं से इसको अपिंगर देता हूं ठीक है जी हमने सिंपल काम किया है तीन चीजे सिर्फ मैंने यूज किये कोडिंग का जो है मैं इसको साइट पर अगर देखता हूं तो यह नजर आ सकता है तो मैं इसको आपको यहां पर दिखाए दोनों को साथ मैं एक्स्प्लेंड कर रहा हूं यहां आमने इसको बताया है जी कि हमारा है डॉक्मेंट है अब भी इसको बात में दोबारा इसको अटा के भी देखूंगा मैंने यह क्या कहाता है इसके लिए यह कंपल सरी है और सोरी कंपल सरी तो लाजमी होता है ऑप्शनल है अगर यह इस टैक को अटा भी नहों तब हम और यहां ने सको बताया है ऐस्थी मेंट है श्र więc में शुरू हुआ और शूरी होने के बाद इसमें एडिंग देंके क्या धिया है एक फेर पर नजर आ रहा है मिंट्धी में को अटनल होगा है आडिंग 04323 यहां तीडियोग सरु tragedies का फिर उंक एपना में काम करने यह बोटम तक जो चीज चाहिए होगी वो बोडी में डालनी पड़ती है और बोडी के अंदर हमने सिर्फ दो चीजे लिए वह है एक हैडिंग एच वन और एक प्राइगराफ ठीक है एच वन थोड़ा सा बड़ा नजर आ रहा है इसी तरह हम एस्टू एस्ट्री भी करके देखेंगे कि उसमें का डिफ्रेंस है तो यह सिर्फ दो चीजे यह आपने खुद भी करके देखा आप दो चीजे में आपको जो बता रहा था कि यह ओप्शनल इसको मैं अटा देता हूं लेट सी वाट हैपन्स यह मैं अटा के इसको कर देता हूं सेब और इसको मैं कर देता हूं कोपी और सॉर्ड कोपी के लिए आपना वही शॉटकट की इस्तमाल कर सकते हैं उपर से भी कर सकते हैं जैसे इसको कर दो पैस्ट पैस्ट c ist coding का Hier फायदा है कि coding आपने कर दी उसके बाद आपrot को Phi करते कर दे कहीं पर भी यूस कर सकते इस को मैं अनुट zombies कि इसको 3 कर लेते हैं हैं इसको को कर लेते हैं इसको 5 कर लेते हैं और हो गया यह 3 हो गया हमारा यह 2 हो गया शिक्स रहता है लास्ट एक 6 भी रहते हो अच्छा अब इसको मैं सेफ कर रहा हूं इसको आप सिंपल रिफ्रेश कर दो यहां से यह देख रहा है उपर इससे कर सकते हो यहां इस पेज पर किलिक करने के बाद आपका रिफ्रेश को जो आपने कोडिंग में चेंजिंग की होगी अब यह हो गया हमारा एडिंग वन टू थ्री फॉर फाइफ सिक्स ठीक है यह लास्ट में पर आगरा तो एडिंग में यह डिफ्रेंस आ गया है ठीक है यहां तक क्लिए रहे आगे चले अच्छा जी उसके बाद हमने क्या किया था यहां पर अगली चीज पढ़ीती जी हम बलके इस पर चले चलना है इस पर चलो इस पर भी चलते हैं जो यहां पर पहले बेग्डराउंड को देखतें ले पिर फोंट के तरफ चलते कि उपर बडी में पहले बेग्राउंड आ रहा है आपका च्छा जी यह हो गया अच्छा बोडी इसको कर देता हूं मैं बीजी कलर एक है इक्वल टू बाई बोडी के अंदर जो बेग्राउंड का कलर है बराबर एक इसके इसको अंदर मैं इसको कर देता हूं ग्रीन अच्छा जी इसको डबल कॉलन करके इसको कर देता हूं सेफ जाके रिप्रेश्मा ठीक है अच्छा जब हम पावर्प्रेंट का कर रहे थे तो उसमें एक बात हम कर रहे थे कि जी कलरिंग जो हम यूज करेंगे सर ने भी आपको बताया था कि जब आप टेक्स का कलर लोगे ल है तो टेक्स्ट आप डालते हैं अब यहां देख रहो तोड़ा सा इसमें हो रहा है लेकिन अगर इसको में वाइट करता हूं यह और विजिबल अच्छा नजर आएगा ठीक है यह हो गया बेगराउंड में कलर आप वही तीन तरीके थे जो हमने आपको यहां बताया स्केंदर दिखा देता हूं आपको यह नंबर्स के तुरू एक्जाइड आइसीमेल यह परसंडेज वह आपक्यों पर अब इस पर बाद में करते जाएंगे पहले हम सिर्फ वर्ड्स के तुरू नंबर कलर्स एड़ करेंगे मिनलब टाइप करके यलो लिखेंगे पूरा र आप को अमने का ता कि फेले यहां से आपको इमेज देता हूं जो आपको से पर उसके पहले कॉपी कर लेता है पिक्टर में जाएंगे यहां मिल जाएंगे अच्छ बल्के यही हम अपने बैगराउन पर रखते हैं ठीक है ठीक है यहां से इसकी लुकेशन हम यह पॉपी कर लेते हैं ठीक है देख रहा है यह इसका URL होगी में जाब बैगराउन पर सेट करोगे मैंने क्या कहता है उसका इमेज सोर्स कोपी करना है जहां भी हो सेफ है उसको कोपी करने के बाद आपको जाना है अपने कोडिंग में अच्छा जी होगे कलर अब इसको अगर हम करते हैं यहां पर इसको मैटा देता है इमेज इक्वल टू है सोर्स इसका डालेंगे ऐसार सी शॉर्ट फॉर्म लिखना है मैं जो कोडिंग है अगर यह हमारा इमेज इड्राइब में नहीं होता जहां पर यह हमारा फाइल जो कोडिंग वाला रखा हुआ होँ होता तो यह चल पड़ता इसी तरह सिर्फ लिख करके उसका फाइल नेम डॉट जो भी है रन पर अब वह वहां पे था नहीं यह पड़ा जो कोडिंग वाला वह पड़ा ही ड्राइब में तो वह उसको एक्सिज नहीं दे रहा था वहां से ठीक है तो यह शौटकट तरीका था कि आप उसका पूरा कम्प्लिट यूरल वहां से उठालो तो वह कहीं पर भी पड़ा हो जो यूरल था जो www.html वह पूरा डिटेल में इसलिए दिया किसी कोने में भी हो वहां से आप बैड़के कुछी को इसको एक्सिस कर सकते है ठीक है अब तीसरी चीज क्या थी हमारे पास जी तीसरी चीज यह थी यह अटा तो एडिंग्स यह क्लेर हो गया है यह पड़े रहे हैं अच्छा अगला हमारे पास क्या था अच्छा यह बेगराउंड्स के हो गए एडिंग्स हो गए यह अच्छा है यह इसका एडिंग्स के कलर दे देते हम स्टाइल जो है इसको यहीं से कॉपी कर लें नाम वाला ही इसको मैं यहां दे देता हूं अच्छा जी यह मैं अटा देता हूं इसको इसके हमारा प्रेज हो गया इस बेगरांड को दुबारा से मैं कलर कर रहा हूं ताके जो ना वहां आपको इस पर डिस्प्लेय वसी नगर आ जाए इचे इसको में कर देता हूं झाला सब्सक्राइब कर दूंग अच्छ नगर आएगा यह अटाना पड़ेगा मैं टेगराउंड यह से पहले फिलाल के लिए मैं इसको अटा रहा हूं ठीक है अच्छ मैं डूसरा भी डालत लाँ ठीक है अब यहां पर कुछ एक्जेंपल दिये हैं नीचे वह आप बहुत कर लेना एक ही पेटरन है कलर सिर्फ चेंज कर सकते हो कोडिंग यह यह इसकी यह पहले एक्जेंपल में यहां पर हमने इसके बेगरांड का अगर चेंज किये जो हमारा है इंग है इसी तरह हम बाकी इसके साथ बागी फॉंट के साथ कर सकते और दूसरे एक्जेंपल में सिर्फ इसको बॉंडर दिया है अब थोड़ा तैसमें चेंजिंग में यह करता हूं कि यहां पिक्सल में बढ़ा देता हूं इसको मैं कर देता हूं फोर शेपर यह आपको करने तजुर्वेस आ रहे यह और यह बोर्डर थोड़ा थिक हो गया तीक है इसी तरह और मजीद बढ़ाओंगा में इसको मिशी तेंच कर देता हूं यह तेपिक्सल्स जो पॉंड की साइज है नवह भी पिक्सल न होता है ठीक है यह याद रखना और तिक होता जा रहा है अभी इसी तरह कलर के साथ भी आप कर सकते हो कलर यहां पर अब इसको मैं कर दूँ कुछ और जैसे देखते हैं क्या बनता है यह इसक्स्टी यह यह बाइड डफॉल्ड भी यह को हो सकता है इसे कह नहीं सकते प्रेक्ट करके देखेंगा तो पता चले हो गाइस नहीं हो रहा ठीक है यह डिफाइंड है यह डिफाइंड आर जी भी नंबर है सही है आच्छा दूसरा क्या था जी यह हो गया उसका एडिंग का कलर और दूसरा उसका लबला करें बॉडर अब हम चलते हैं इसी के अंदर फॉंट की उपर मज़ीद काम करना यह एडिंग भी एक फॉंट ही है यह प्री डिफाइंड इसका टैग है एच वान एच्टू इसी तरह फॉंट का भी एक होता है अ आप यह उसमें एड नहीं है लेकिन यहां इसको करके देखेंगे यह आप नोट कर लेना ठीक है अब इसमें कर देता हूं फॉंट फेस इक्वल टू फॉंट फेस मुझे बता सकते है कोई एक दो आपने जो पड़े हैं और यह एक है है फाल अबन में पड़े конт नोंग यह पावर पॉंट पैस बता दो है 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 हुआ के छिए योटपेस केलाते है लाट चिस छोगन फैस हो गया इस पेस रहे इसको में कलर कर देता हूं इसको में देता हूं वाइट वाइट पर का निजर आए खमाल करते हुआ इसको गृइन कर देता हूं अच्छा इसी तरह इस पे देता ہूं मैं कर देता हूं साइज हूँ इस सेप बाइस चलते आपको भी यह पाड़न फास कोट लिया इसका कलर लिया साइस लिया इक्विल टू क्या है जी साइज मैं इसको कर देता हम बाँ ठीक है और कुछ देने इसको मैं कर देता हूं खुल यहां पर देख जिता हूं जी कि तो मैं कुए मैं बुला रहा हूं आपको यहां पर मैं इसको फॉंड को कर देता हूं क्या कर देता हूं फॉंड को लोज अब देखते हैं हो सकते हैं इसमें कुछ यह टैक्स की जरूरत नहीं है है मैं लेकिन हमने लगा दिये एक्स्ट्रा लेस्ट सी ठीक है जी इस फॉंड का फेस है एरियल इसका कलर है ग्रीन और इसका दूसरा है तीसरा क्या दिया था साइज इसका है बारा तो यह आपको सारे इसी पैटरन पर चलना है यही कोडिंग होगी सिर्फ आप इसमें इसके क चेंज करोगे दो चीज़े में आपको बतायती ही यह आप पल्लू में बांद लो टैग्स एंड एलिमेंट्स टैग इसका फॉंड फेस फॉंड कलर फॉंड साइज ठीक है यह उसकी इसकी आगे एलिमेंट्स क्या होंगे वह बारा चौदा यह इसकी साइज कलर के अंदर ग है केलीबरी एरियल टांस वियू रोमन एगस एकसेक्टर एकसेक्टर फिक है तो मनेर सलीन के नाम था यह छल रहा है ऩो ठीक है समझ मैं तो हैकि बात यह एक एक आफ्साओ भर बेंग्राउंड डालोगे इसी में आप चाहोel कोडिंग करना चाहो अब एक सिंपल सा यह पेज अपने जहन में बनाना ठीक है?